हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सबका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं मेरे किचन में तैयार करके दिखाऊंगी क्रिस्पी क्रंची स्पाइसी एग से बनी एक रेसिपी। इस रेसिपी को इवनिंग में चाय के साथ ले सकते हैं, घर में कोई गेस्ट आ जाए इसे झटपट रेडी करके सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को कैसे मैंने बनाया है देख लेते हैं। सबसे पहले एक बोल लेना है और उस बोल में चार अंडे तोड़ लेने हैं। अंडे यहाँ फ्रिज का नहीं लेना है, रूम टेम्परेचर का लेना है। अगर Eggs फ्रिज में है तो आप निकाल के इसे आधे घंटे के लिए बाहर रख दें और फिर उसके बाद आप यूज़ करें। आप देख सकते हैं चार अंडे मैंने तोड़ लिए हैं। अब अंडों के साथ कुछ मसाले ऐड करना है, नमक स्वाद के अनुसार मिलाना है। इसके बाद एक छोटी चम्मच Meat masala ऐड करना है, वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करना है। अब सारे मसालों के साथ अंडों को बहुत अच्छे से फेंट लेना है, कोई मसाले का गुठली अंडे में ना रह जाए। अच्छे से फेंटने के बाद अंडे के मिक्सचर को एक तरफ रख देना है। अब एक frying पैन लिया है, इसे गैस पर चढ़ा दिया है मैंने। अब इसमें दो चम्मच कुकिंग Oil डाल दिया है। Oil थोड़ा गर्म होने पर अंडे का मिक्सचर Oil में डाल देना है। बहुत ज़्यादा Oil को गर्म नहीं करना है, अंडे का मिक्सचर बहुत ज़्यादा गर्म Oil में मत डालना, नहीं तो नीचे से ये डार्क हो जाएगा। इस टाइम पे गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच में रखना है और डेढ़ से दो मिनट तक अंडे को पका लेना है। स्पैटुला के हेल्प से धीरे-धीरे ऑमलेट को चारों तरफ से खोल लेना है या फिर यूँ कहे लूज़ कर देना है पैन के किनारों से। ये काम बहुत ही पेशेंस के साथ आपको करना है फ्रेंड्स। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम से थोड़ा कम किया हुआ है मैंने। अब अंडे का जो मिक्सचर है इसको अच्छे से धीरे-धीरे चारों पासे उलट-पलट करके एक सार फैला देना है। जैसे ही अंडे नीचे से कुक हो जाए तब हम इसका साइड चेंज कर देंगे। स्पैटुला के हेल्प से ऑमलेट को फ्लिप करके साइड चेंज कर देंगे। आप देख सकते हैं ऑमलेट फुल के डबल हो गया है। दोनों साइड अच्छे से फ्राई होने के बाद अंडों को एक प्लेट में निकाल लेंगे और एक नाइफ़ के हेल्प से इसके टुकड़े कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ट्रायंगल टुकड़ों में कट कर लिया है ऑमलेट को। ऑमलेट टूट ना जाए इस बात का ध्यान रखते हुए आपको ये काम करना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने इसके छोटे-छोटे पीसेस कट कर लिया है। आप आपके मनपसंद शेप में इसे कट कर सकते हैं। आप देखिए फ्रेंड्स, ऑमलेट को मैंने ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है। देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। अब इसे एक साइड पे रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के तरफ। एक बोल लेंगे, इसमें डालेंगे हाफ कप Maida, तीन चम्मच Cornflour, हाफ चम्मच Baking Soda या फिर खाने का सोडा, हाफ चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे एक चम्मच, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब सारे मसालों को मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक बैटर बना लेना है। बैटर की कंसिस्टेंसी पकोड़े वाले बैटर, जैसे हम पकोड़े बनाते टाइम बैटर बनाते हैं ठीक वैसा ही बैटर होना चाहिए। थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाए और अच्छे से मिक्स करते हुए एक लम्प्स फ्री बैटर बना के रेडी करना है। बैटर आप देख सकते हैं हमारा बन के रेडी है। अब इसे एक साइड पे रख देंगे। अब एक बोल लिया है, बोल के अंदर हाफ कप मैदा डालना है। मैदे के साथ हमने मिलाना है स्वाद के अनुसार नमक। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है और नमक और मैदा दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर हाफ टी स्पून काली मिर्च दरदरा कूट के मैंने लिया है, उस काली मिर्च को मैंने डाल दिया है और इसे भी मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एक ऑमलेट का पीस लेंगे, लेकर मैदे के मिश्रण में अच्छे से उलट-पलट करके डिप कर लेना है। मैदे के बैटर में डिप करने के बाद इसे यहाँ से निकाल के सूखे मैदे के मिश्रण में डाल के अच्छे से कोट कर लेना है। ऑमलेट के दोनों साइड अच्छे से सूखे मैदे से दबा दबा के कोट करने के बाद इसे फिर से एक बार मैदे के बैटर में डिप करना है। मतलब फ्रेंड्स, इस प्रक्रिया को आपको टू टाइम्स करना है। सूखे मैदे के साथ कोट करने के बाद आपको इसे डायरेक्ट फ्राई करना होगा फ्रेंड्स। अगर आप सोचते हो कि सारे पीसेस को एक बार में बनाकर फिर फ्राई करेंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। सूखा मैदा गीला होकर ऑमलेट के ऊपर चिपक जाएगा और गीला हो जाएगा, जिससे फ्राई करने के बाद ज़्यादा तेल सोख करेगा और वो खाने में इतना टेस्टी नहीं लगेगा। आप देख सकते हैं एक पीस मैंने बना करके रेडी कर लिया है। अब इसे फ्राई कर लेंगे। पहले से ही कढ़ाई में कुकिंग ऑयल गर्म होने रख दिया था। जैसे ही ऑयल हल्का गर्म हो जाए तब हम एक एक करके सारे पीसेस को ऑयल में डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड को सुनहरा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अच्छे से दोनों साइड को उलट पलट करके फ्राई कर लेंगे और उसके बाद एक प्लेट में निकाल के सर्व कर लेंगे। इस रेसिपी को इफ्तार में ज़रूर ट्राई करें। होप आपको अच्छी लगे। मिलती हूँ नेक्स्ट किसी रेसिपी में। Thanks for watching.